Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ Boxing से रिलेटेड प्रीवियस ईयर में पूछे गए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि physical education के competitive exams TGT, PGT, LT, KVS, NVS में कौन कौन से Boxing से रिलेटेड क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, पुगलिस्ट को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब होगा बॉक्सर, यानी बॉक्सर खिलाड़ी को हम पुगलिस्ट भी कहते हैं। नेक्स्ट है, Boxing के मुकाबले तीन तीन मिनट के कितने चक्रों में संपन्न होते हैं? तो यह नौ से बारह चक्रों में संपन्न होता है। जैसा कि दोस्तों एमेच्योर Boxing यानी ओलंपिक Boxing में पुरुषों के तीन तीन मिनट के तीन चक्र तथा महिलाओं के दो दो मिनट के चार चक्र होते हैं। यानी Boxing राउंड की संख्या पुरुषों के लिए तीन और महिलाओं के लिए चार होती है। यानी आप कह सकते हैं कि पुरुषों के लिए तीन तीन मिनट के तीन राउंड और महिलाओं के लिए दो दो मिनट के चार राउंड होते हैं और प्रत्येक राउंड के मध्य जो रेस्ट होता है वो एक मिनट का होता है। एंड इसमें जो दस्ताना यानी ग्लव्स होता है उसका भार आठ से दस औंस यानी दो सौ सत्ताईस से दो सौ चौरासी ग्राम होता है। और जिसमें Boxing यानी मुक्केबाजी जिस स्थान पर कराई जाती है उस उसे रिंग बोला जाता है। और रिंग जो है आयत, उसका आकार वर्गाकार होता है जो बीस गुणे बीस फीट यानी कि छः दशमलव दस गुणे छः दशमलव दस मीटर का होता है। एंड दोस्तों उन्नीस सौ चार में Boxing को आधुनिक ओलंपिक में शामिल किया गया। एंड प्रोफेशनल Boxing में प्रत्येक राउंड का समय तीन मिनट का होता है। जैसा कि दोस्तों आपको याद होना चाहिए कि टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार बीस में Boxing में कांस्य पदक जीती है लवलीना बोरगोहेन। नेक्स्ट है, Boxing में एक राउंड की अवधि कितनी होती है? तो Boxing में एक राउंड की अवधि तीन मिनट की होती है। नेक्स्ट है, मुक्केबाजी यानी Boxing के खेल में एक दौर यानी राउंड की अवधि कितनी होती है? तो तीन मिनट, यानी कि इस दो प्रकार से इसको क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है, मुक्केबाजी यानी Boxing में प्रयोग किए जाने वाले दस्ताने का भार कितना होता है? तो आठ से दस औंस होता है, यानी कि दो सौ सत्ताईस से दो सौ चौरासी ग्राम।
नेक्स्ट है दोस्तों कि मुक्केबाजी जिस स्थान पर कराई जाती है उसे निम्न में से क्या कहते हैं? तो जिस स्थान पर मुक्केबाजी कराई जाती है उसको रिंग बोला जाता है, जिसको आकार वर्गाकार होता है और 20 गुणे बीस फीट का होता है, यानी कि छः दशमलव दस गुणे छः दशमलव दस मीटर। और रिंग की ऊंचाई होती है तीन से चार फीट। जैसा कि दोस्तों 1904 में Boxing को आधुनिक ओलंपिक में शामिल किया गया एंड जबकि एशियन खेलों में इसे उन्नीस सौ चौवन में शामिल किया गया। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में Boxing एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी बी ए आई की स्थापना की गई तथा मुंबई में वर्ष 1950 में राष्ट्रीय स्तर की पहली प्रतियोगिता कराई गई। नेक्स्ट है दोस्तों, Boxing पुरुष में भार वर्ग का मिलान उनके शरीर के वजन से संबंधित सीमा के भीतर किया जाता है। नीचे दी गई सूची में से गलत मिलान को चुने। तो ये आपके पुरुषों के भार वर्ग का मिलान दिया गया है, जिसमें से जो गलत मिलान है उसको आपको चुनना है। यहाँ पे ए है दोस्तों वेल्टर वेट चौदह से उनहत्तर किलोग्राम, बी है मिडल वेट सत्तर से पचहत्तर किग्रा, सी है हैवी वेट इक्यासी से इक्यानवे किग्रा एंड डी है लाइट वेट बावन से छप्पन किग्रा। तो यहाँ पे सभी ए बी सी ऑप्शन सही है, बट आपका डी ऑप्शन जो लाइट वेट है वो यहाँ पे गलत मिलान है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि लाइट वेट जो है वह संतावन से साठ किलोग्राम होता है, तो यहाँ पे बावन से छप्पन दिया है, ठीक है। तो लाइट वेट कितना होता है, संतावन से साठ। नेक्स्ट है एम सी मेरी कॉम का संबंध है। जैसा कि आप सभी जानते हैं एम सी मेरी कॉम का संबंध Boxing से है और इनका पूरा नाम है मैंगते चंगनेईजेंग मैरी कॉम। एक भारतीय महिला मुक्केबाज हैं। ये मूल रूप से मणिपुर के निवासी हैं। मैरी कॉम वर्ष 2001 से 2019 तक कुल छह बार विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता के फाइनल की विजेता रह चुकी हैं। इन्होंने वर्ष 2012 के लंदन ओलंपिक खेलों में भी कांस्य पदक प्राप्त किया था। ये छह स्वर्ण पदक, एक रजत पदक तथा एक कांस्य पदक प्राप्त करने में सफल रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आमतौर पर राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए बॉक्सर के बॉक्सर के लिए अधिकतम आयु कितना होना चाहिए? अधिकतम आयु सीमा राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए बॉक्सर की अधिकतम आयु सीमा होना चाहिए कितना दोस्तों? चालीस वर्ष। कितना होना चाहिए? चालीस वर्ष। तो दोस्तों ये था कुछ प्रीवियस ईयर के आने वाले Boxing से related most important questions. I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। और सभी टॉपिक जो भी गेम्स बचे हुए हैं स्टेप बाय स्टेप पूरा किया जाएगा। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो को अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।